Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर उत्तर प्रदेश एक समग्र अध्ययन की सीरीज चल रही है जो कि आपकी यूपीपीसीएस सहित यूपी की सभी परीक्षाओं हेतु अति महत्वपूर्ण है। आज आपका इसी क्रम में लेक्चर नंबर 25 है। यहाँ पर हम उत्तर प्रदेश के औद्योगिक परिदृश्य को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। औद्योगिक परिदृश्य, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, खनिज संसाधनों की दृष्टि से यूपी एक निर्धन राज्य है। अपने यहाँ पर यानी यूपी में खनिज जो है बुंदेलखंड वाले रीजन में अल्प मात्रा में पाया जाता है, इसलिए ये खनिज की दृष्टि से एक निम्न संसाधन वाला राज्य है। उत्तर प्रदेश औद्योगिक दृष्टि से एक मध्यम श्रेणी का राज्य है। यहाँ खनिजों, अवस्थापना सुविधाओं तथा पूंजी निवेश की कमी के कारण गैर कृषि आधारित उद्योगों का विकास कम हुआ है, जबकि कृषि आधारित उद्योगों और लघु एवं कुटीर उद्योगों का विकास यहाँ पर अधिक हुआ है। सूती वस्त्र, चीनी, वनस्पति तेल आदि प्रदेश के कृषि आधारित उद्योग हैं। इसके अलावा अन्य उद्योगों में यहाँ पर सीमेंट, कपड़ा, चमड़ा, शराब, कागज, गलीचा, रासायनिक पदार्थ आदि उद्योग अन्य में प्रमुख हैं। औद्योगिक परिदृश्य को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार के द्वारा कुछ योजनाएं चलाई गई हैं। तो इसी क्रम में आपकी योजना है उद्योग बंधु योजना। तो प्रदेश में औद्योगिक विकास को गति प्रदान करने के लिए सर्वप्रथम उन्नीस सौ इक्यासी में उद्योग बंधु की स्थापना एक उच्च स्तरीय समिति के रूप में की गई थी। उन्नीस सौ नवासी में जिला स्तर पर और उन्नीस सौ नब्बे में मंडल स्तर पर भी उद्योग बंधु के गठन की व्यवस्था की गई। अब देखिए यहाँ पर औद्योगिक परिदृश्य को बढ़ाने के लिए यानी औद्योगिक अवसंरचना का विकास करने के लिए नई अवस्थापना एवं औद्योगिक निवेश नीति 2012 लाई गई है। तो सितंबर 2012 में स्वीकृत इस नीति में 11.2% वार्षिक की औद्योगिक विकास दर प्राप्त करने का यहाँ पर लक्ष्य रखा गया था। प्रदेश में उद्योगों को बढ़ावा देने और निवेश आकर्षित करने के साथ ही इसमें खास करके पूर्वांचल, बुंदेलखंड और मध्यांचल को विशेष महत्व प्रदान किया जाना था, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि हमारा जैसे पश्चिमी यूपी है, पश्चिमी यूपी का खास करके गाजियाबाद और नोएडा जो रीजन है वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गए हैं। लेकिन अगर आप यूपी के अन्य भागों को देखें तो अन्य भाग आज भी इनकी तुलना में पिछड़े हुए हैं। तो राज्य सरकार लगातार ऐसा प्रयत्न कर रही है कि राज्य, राज्य के जो अन्य भाग हैं उनमें भी नोएडा और गाजियाबाद की तरह ही विकास हो जाए, तो उनके लिए राज्य सरकार इनको भी ध्यान में रख रही है। इसी वजह से यहाँ पर बुंदेलखंड, मध्यांचल और पूर्वांचल को इसमें शामिल किया गया है ताकि यहाँ पर औद्योगिक निवेश को बढ़ावा मिल सके। इन तीनों क्षेत्रों में इकाइयां स्थापित करने वाले उद्यमियों को स्टाम्प शुल्क में हंड्रेड फीसदी की छूट दी जाएगी, ऐसा इसमें नीति में शामिल किया गया था।
200 करोड़ रुपए से अधिक निवेश वाली बड़ी परियोजनाओं को सुविधाएं केस टू केस आधार पर विशेष प्रोत्साहन सशक्तिकरण समिति के जरिए कैबिनेट की स्वीकृति दिलाकर उपलब्ध कराने की भी व्यवस्था है इसमें। इस नीति की महत्वपूर्ण योजनाएं निवेश प्रोत्साहन योजना, नई पूंजीगत ब्याज उपादान योजना, अवस्थापना उपादान योजना, ईपीएफ प्रतिपूर्ति योजना आदि इसकी कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं हैं। जनवरी 2015 में राज्य सरकार ने उत्तर प्रदेश अवस्थापना एवं औद्योगिक निवेश नीति 2012 में संशोधन करते हुए 200 करोड़ रुपए से कम निवेश वाली इकाइयों को भी उपरोक्त सुविधाएं दिए जाने की व्यवस्था की है। देखिए 2012 की जो नीति आई थी तो वहां पर ये सुविधाओं की जो बात हो रही है, ये 200 करोड़ रुपए का जिनका जो टर्नओवर है कंपनियों का, उनके लिए भी बात की गई थी। लेकिन अब यहाँ पर 2015 में इस नीति में संशोधन कर दिया गया। अब 200 करोड़ रुपए से कम वाली जो कंपनियां हैं उन्हें भी ये सुविधाएं देने की इसमें अब बात की गई है। अब देखिए हाल की ही जो आपकी औद्योगिक नीति आई है यह है उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हाल में ही आई है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो जुलाई 2017 में प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 घोषित की है। इस नीति में उत्तर प्रदेश को उच्च स्तर के निवेश स्थल के रूप में विकसित करने पर जोर दिया गया है, जिससे अधिक से अधिक रोजगार सृजित हों और प्रदेश का स्थायी व संतुलित विकास हो सके। इस नीति में मेक इन यूपी विभाग की स्थापना की गई है और मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में राज्य निवेश प्रोत्साहन बोर्ड के गठन की भी इसमें बात की गई है। अब देखिए अगली है अवस्थापना सुविधाएं और औद्योगिक विकास प्राधिकरण, यानी कि जो अवस्थापना सुविधाएं हैं इनके तहत औद्योगिक विकास प्राधिकरण बनाए गए हैं। तो वो भी हम जानेंगे कि हमारे प्रदेश में कहाँ कहाँ पर औद्योगिक विकास प्राधिकरण का गठन किया गया है। तो प्रदेश के औद्योगिक विकास में तीव्रता लाने के लिए प्रथम इंडस्ट्रियल टाउन अर्थात औद्योगिक विकास प्राधिकरण के रूप में नोएडा की स्थापना 1976 में की गई। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। ये प्रदेश में प्रथम इंडस्ट्रियल टाउन कहाँ पर विकसित किया गया था? नोएडा या गौतम बुद्ध नगर जो जिला है उसमें विकसित किया गया था। कब? 1976 में पहली बार। नोएडा के बाद प्रदेश में कई अन्य औद्योगिक विकास प्राधिकरणों की स्थापना भी की गई है, जैसे जौनपुर में सीडा, गोरखपुर में गीडा, भदोही में बीडा, नोएडा के पास ग्रेटर नोएडा आदि। अब है नोएडा। देखिए जिसे आप नोएडा के नाम से जानते हैं उसकी फुल फॉर्म है new Okhla industrial development authority. देखिए पीसीएस के इंटरव्यू में ये कई बार पूछा गया है, तो आपको पता होना चाहिए कि नोएडा की फुल फॉर्म क्या है। प्रदेश के औद्योगिकरण में तीव्रता लाने तथा राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से प्रतिस्पर्धात्मक दरों पर उद्यमियों को आकर्षित करने के लिए 20,316 एकड़ क्षेत्र में नोएडा की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई। वर्तमान में पूरे नोएडा को फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क से जोड़ दिया गया है और यह राज्य का औद्योगिक दृष्टि से सबसे विकसित क्षेत्र है, यानी पूरी यूपी का सबसे विकसित क्षेत्र आपका औद्योगिक दृष्टि से यही है, जो कि गौतम बुद्ध नगर जिले में अवस्थित है। 12 नवंबर सन 2009 को यह दिल्ली मेट्रो से जुड़ गया है। नोएडा के सेक्टर 29 में स्थित software technology park of India देश का दूसरा सबसे बड़ा सॉफ्टवेयर निर्यातक क्षेत्र है, यानी बेंगलोर के बाद दूसरा सबसे बड़ा सॉफ्टवेयर निर्यातक ये क्षेत्र है। अब है greater Noida industrial development authority यानी बृहद नवीन ओखला औद्योगिक विकास प्राधिकरण, जिसको शॉर्ट में ग्रेटर नोएडा कहा जाता है। देखिए ये पोर्शन काफी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से तीन से चार प्रश्न आपके डायरेक्ट उठकर आ रहे हैं। प्रदेश शासन द्वारा नोएडा के सफल प्रयोग के बाद 117 गांव को अधिग्रहित करके उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्रेटर नोएडा फेज वन और 14 जून 2006 को एक सौ सड़सठ गांव को लेकर फेज टू की यहाँ पर स्थापना की गई। ग्रेटर नोएडा का जो उद्देश्य है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के पास उत्कृष्ट नगर बसाना है, जिसे आर्ट ऑफ लिविंग भी कहा जा सके। इस प्राधिकरण की योजना के मुताबिक 2021 तक का मास्टर प्लान तैयार कर लिया गया है, जिसमें 25% हरियाली क्षेत्र, 19% औद्योगिक क्षेत्र, 12% संस्थागत क्षेत्र, 6% वाणिज्यिक क्षेत्र तथा 25% आवासीय क्षेत्र होगा। यहाँ लगभग 570 हेक्टेयर क्षेत्र में एक नॉलेज पार्क की स्थापना की जा रही है, जो भारत का सबसे बड़ा ज्ञान आधारित परिसर होगा। देखिए ये प्रश्न जो है एग्जाम में पूछा गया है, अभी हाल के दिनों में एग्जाम में पूछा गया है कि देश में पहले नॉलेज पार्क की स्थापना कहाँ पर की जा रही है, ये ग्रेटर नोएडा या फिर ये आपकी जो है गौतम बुद्ध नगर जिले में की जा रही है। क्षेत्र की कला एवं संस्कृति को प्रोत्साहन देने के लिए यहाँ पटेल लोक सांस्कृतिक संस्थान की स्थापना की जा रही है, जिसमें एक स्टूडियो एवं ऑडिटोरियम बनाने का निर्णय लिया गया है। देखिए ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ से आगरा तक यमुना एक्सप्रेसवे एवं नोएडा से ग्रेटर नोएडा के बीच एक्सप्रेसवे का निर्माण किया गया है। यहाँ महिला उद्यमियों को समर्पित उत्तर भारत का पहला महिला उद्यमी पार्क स्थापित किया जा चुका है। यह भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर भारत का पहला महिला उद्यमी पार्क कहाँ पर स्थित है, तो आप बता देंगे ग्रेटर नोएडा में स्थित है। अगर आपसे जिले का नाम पूछा जाए तो गौतम बुद्ध नगर जिले में स्थित है। यहाँ प्रदेश सरकार द्वारा सन 2002 में एक विश्वविद्यालय गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है। ग्रेटर नोएडा में भविष्य में जनसंख्या दबाव को देखते हुए पेयजल हेतु गंगाजल परियोजना चलाई जा रही है। देखिए अभी हाल के ही यूपी के एग्जाम में पूछा गया है कि प्रदेश में किस जिले में पेयजल के लिए गंगाजल परियोजना चलाई जा रही है, ये ग्रेटर नोएडा में यानी गौतम बुद्ध नगर जिले में ये परियोजना चलाई जा रही है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है।
पर्यावरणीय संतुलन, मनोरंजन और विलुप्त प्रजातियों के संरक्षण हेतु सिंगापुर की तर्ज पर ग्रेटर नोएडा में यमुना एक्सप्रेसवे पर एक नाइट सफारी पार्क बनाया जा रहा है और ये अपने तरह का देश का पहला पार्क है। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये करंट का ही न्यूज़ है। ये फार्मूला वन मोटर रेस हेतु जेपी ग्रुप द्वारा यहाँ पर बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट बनाया गया है, यानी जो आपकी छोटी छोटी गाड़ियों की फार्मूला वन रेस होती है उसके लिए भी यहाँ पर ट्रैक तैयार किया गया है, जिसको जेपी ग्रुप द्वारा बनाया गया है और इसका नाम है बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट। अब देखिए अगला आपका प्राधिकरण आ जाता है गोरखपुर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, जिसको गीडा कहा जाता है। गोरखपुर परिक्षेत्र में तीव्र औद्योगिक विकास के लिए गीडा की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई। इस प्राधिकरण के अंतर्गत न्यू गोरखपुर आवासीय योजना और उद्योगों के अलावा एपरेल पार्क, टेक्सटाइल पार्क और ट्रांसपोर्ट नगर की स्थापना की जा रही है। कृषि उत्पादों के संरक्षण और किसानों को उचित मूल्य दिलाने के लिए यहाँ 105 एकड़ भूमि पर एक फूड पार्क की स्थापना की जा रही है। यहाँ पर कुल 23 सेक्टर हैं। अब है आपका LEDA, Lucknow industrial development authority. तो नोएडा ग्रेटर नोएडा की तर्ज पर दो महानगरों के बीच इस प्राधिकरण की स्थापना सन 2005 में लखनऊ और उन्नाव के मध्य की गई है। इसी क्षेत्र में आपका अमौसी एयरपोर्ट भी है। लखनऊ का जो अमौसी एयरपोर्ट है वो भी इसी क्षेत्र में पड़ता है। इस प्राधिकरण में लखनऊ के उनचास ग्राम और उन्नाव के 43 ग्राम लिए गए हैं। इसका मुख्यालय जो है वो लखनऊ में है। अब आपका अगला है सतहरिया इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी, जिसको सीडा के नाम से जाना जाता है। सीडा का गठन उन्नीस सौ नवासी में किया गया। यह जौनपुर के मछली शहर तहसील के ग्राम सतहरिया तथा उसके आसपास के सैंतीस ग्रामों के 508 एकड़ क्षेत्र में स्थापित है। यहाँ कई औद्योगिक इकाइयाँ उत्पादनरत भी हैं। अब अवस्थापना सुविधाओं के अंतर्गत हैं प्रदेश के प्रमुख निर्यातक जोन। तो राज्य में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो की स्थापना की गई है। ग्रेटर नोएडा और आगरा में एक्सपोर्ट प्रमोशन इंडस्ट्रियल पार्क स्थापित किए गए हैं। राज्य सरकार द्वारा घोषित राज्य के प्रमुख निर्यातक जोन इस प्रकार हैं। देखिए नोएडा का जो निर्यातक जोन है ये रत्न और आभूषण, इलेक्ट्रॉनिक्स, परिधान, कंप्यूटर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, चमड़ा आदि के लिए फेमस है। आगरा वाला सिल्क, कारपेट, हस्तशिल्प सामान, संगमरमर उत्पाद, कलात्मक सामान, बैग आदि के लिए फेमस है। मुरादाबाद जो है आर्ट मेटल वेयर, कलात्मक आभूषण, बॉन्ड ज्वेलरी, ज्वेलरी यानी कि जो आपके हड्डियों से निर्मित जो भी आभूषण हैं उनके लिए। लखनऊ जो है मिनिएचर पेंटिंग, फ्लोरिकल्चर, आयुर्वेदिक औषधि, केमल बोन कार्विंग आदि के लिए प्रमुख है। कानपुर चमड़ा उत्पाद, सॉफ्टवेयर, रसायन, हैंडलूम, मसाले, तेल और परफ्यूम आदि के एक्सपोर्ट के लिए फेमस है। वाराणसी रेशम, ऊनी हस्तशिल्प, लकड़ी के खिलौने आदि के लिए वाराणसी फेमस है। झांसी और ललितपुर ये पीतल के सामान के लिए फेमस हैं, यानी पीतल के सामान के प्रमुख निर्यातक जोन हैं।
अब देखिए, अवस्थापना सुविधाओं में ही है स्पेशल इकोनॉमिक जोन SEZ, जिनको सेज के नाम से भी जाना जाता है। तो भारत सरकार द्वारा निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए सन दो हज़ार, दो हज़ार एक में घोषित आयात निर्यात नीति में देश में जगह-जगह पर सेज जैसी अवस्थापनाएं बनाने की व्यवस्था की गई है और इस व्यवस्था के अनुसार सेज जो है इस सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र, संयुक्त क्षेत्र तथा राज्य सरकारों द्वारा स्थापित किए जा सकते हैं। इस परिप्रेक्ष्य में प्रदेश सरकार द्वारा सन 2002 में उत्तर प्रदेश विशेष विकास प्राधिकरण अधिनियम पारित किया गया है। सन 2007 में उत्तर प्रदेश विशेष आर्थिक परिक्षेत्र संशोधित नीति भी जारी की गई है। अक्टूबर 2020 तक राज्य में 24 औपचारिक स्वीकृति प्राप्त, एक सैद्धांतिक स्वीकृति प्राप्त, 21 अधिसूचित तथा 13 क्रियाशील सेज थे। 13 क्रियाशील सेज में से एक नोएडा स्पेशल इकोनॉमिक जोन केंद्र सरकार द्वारा स्थापित बहुउत्पाद प्रकार का है, जो कि देश के 8 एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स में से एक है। यानी नोएडा का जो नोएडा स्पेशल इकोनॉमिक जोन है, इसकी स्थापना केंद्र सरकार के द्वारा की गई है और ये पूरे देश में जो आपके 8 प्रमुख एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन्स हैं उनमें से एक है। अब देखिए एमएसएमई की बात कर लेते हैं, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग सुविधाएं ये हमारे प्रदेश में किस प्रकार की हैं ये भी जान लेते हैं। तो सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग इकाइयों की संख्या के मामले में यूपी पूरे देश में पहले स्थान पर है। प्रदेश में लघु उद्योगों के विकास और निर्यात प्रोत्साहन हेतु उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम, उत्तर प्रदेश निर्यात निगम, भदोही औद्योगिक विकास प्राधिकरण, उत्तर प्रदेश निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो, उद्योग निदेशालय व जिला उद्योग केंद्र विशेष रूप से प्रयत्नशील हैं। प्रदेश के सफल एवं उत्कृष्ट लघु उद्यमियों हेतु डॉक्टर राम मनोहर लोहिया लघु उद्योग राज्य पुरस्कार योजना भी चलाई जा रही है। एमएसएमई के लिए मार्च 2006 से केंद्र सरकार द्वारा क्लस्टर विकास योजना शुरू की गई है और प्रत्येक क्लस्टर में 70% केंद्र का, 10% राज्य का और 20% एसपीबी का योगदान होता है। प्रतिवर्ष 8 से लेकर 15 दिसंबर तक अखिल भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह मनाया जाता है। देखिए इंपॉर्टेंट है और ये पूछा भी गया है, यानी ये हर साल जो है 8 से लेकर 15 दिसंबर के बीच अखिल भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह मनाया जाता है। प्रदेश सरकार द्वारा 13 दिसंबर सन 2017 से मुख्यमंत्री हस्तशिल्प पेंशन योजना चलाई जा रही है। भारी मध्यम व लघु उद्योगों के निवेश प्रस्तावों को सुविधाजनक बनाने हेतु जुलाई 2009 से राज्य में निवेश मित्र योजना संचालित है। जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर उनासी में शुरू की गई और इस समय प्रदेश के प्रत्येक जिले में एक एक जिला उद्योग केंद्रों की स्थापना भी की गई है। मुख्यमंत्री व प्रधानमंत्री रोजगार योजना का भी संचालन जिला उद्योग केंद्रों के माध्यम से ही किया जा रहा है।
अब देखिए, ये तो आपने एमएसएमई देख लिया। अब हम प्रदेश के प्रमुख औद्योगिक संस्थान जानेंगे जो कि औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने में अपनी भूमिका निभा रहे हैं या फिर अपना योगदान दे रहे हैं। तो आपका पहला आ जाता है उत्तर प्रदेश औद्योगिक सहकारी संघ यूपी का। तो प्रदेश की प्राथमिक बुनकर सहकारी समितियों तथा औद्योगिक प्राथमिक समितियों को उत्पादन तथा विकास कार्यों में यथोचित मार्गदर्शन देने के लिए यूपीका की स्थापना उन्नीस सौ बावन में की गई थी। उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम यूपीपीसी नई लघु एवं मध्यम उद्योगों की स्थापना, वर्तमान इकाइयों के विस्तार एवं विकास के लिए मध्यम एवं दीर्घकालीन ऋण देने हेतु इस निगम की स्थापना जो है नवंबर उन्नीस सौ चौवन को कानपुर में की गई थी। अगला है प्रादेशिक औद्योगिक व पूंजी निवेश निगम, जिसे पिकअप के नाम से जाना जाता है। औद्योगिक विकास को गति देने के लिए इस निगम की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में लखनऊ में की गई है और निगम का जो मुख्य उद्देश्य है प्रदेश के औद्योगिक विकास हेतु एक औद्योगिक विकास बैंक की भूमिका निभाते हुए बृहद एवं मध्यम उद्योगों को दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराना है, इसकी भूमिका यही है। अगला निगम है आपका उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक निगम लिमिटेड कानपुर। तो उत्तर प्रदेश राज्य औद्योगिक निगम लिमिटेड, इसकी स्थापना राज्य में औद्योगिक विकास को गति प्रदान करने के उद्देश्य से मार्च उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। 2018 में इसको उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी कि जिसको यूपी सीडा कहा, कहा जाता है, इसमें इसको मर्ज कर दिया। देखिए पूपी सीडा नहीं है, यूपी सीडा है ये, ठीक है, इसमें इसको मर्ज कर दिया गया। अगला है उत्तर प्रदेश लघु उद्योग निगम लिमिटेड, ये भी कानपुर। तो उत्तर प्रदेश के लघु उद्योगों की आवश्यकताओं की पूर्ति एवं त्वरित विकास के उद्देश्य से इस निगम की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में एक पूर्ण स्वामित्वाधीन कंपनी के रूप में राज्य सरकार के द्वारा की गई थी। अगला है उत्तर प्रदेश व्यापार प्रोत्साहन प्राधिकरण। तो प्रदेश की औद्योगिक इकाइयों के उत्पादों का मेलों, हाटों, प्रचार प्रसार, प्रदर्शनियों आदि के माध्यम से विपणन में सहयोग के लिए राज्य उद्योग निदेशालय के तत्वाधान में इस प्राधिकरण का गठन उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये जो प्राधिकरण है आपका उत्तर प्रदेश व्यापार प्रोत्साहन प्राधिकरण जो है, ये प्रतिवर्ष जो आपके राज्य में मेले आयोजित होते हैं तो उनकी जिम्मेदारी इसी की होती है। उत्तर प्रदेश निर्यात निगम लिमिटेड लखनऊ। उत्तर प्रदेश निर्यात निगम की स्थापना 20 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के रूप में की गई। इसका उद्देश्य हस्तशिल्प व हथकरघा वस्तुओं का विकास एवं विपणन करना है। अगला है निर्यात प्रोत्साहन ब्यूरो। राज्य के औद्योगिक उत्पादों के निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए इस ब्यूरो का गठन उन्नीस सौ निन्यानवे में किया गया था।
अगला है आपका राज्य चर्म विकास एवं विपणन निगम लिमिटेड, ये आगरा में है। इस निगम की स्थापना 12 फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा कंपनी एक्ट उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत की गई थी और निगम की स्थापना के प्रमुख उद्देश्य औद्योगिक एवं विकसित पद्धतियों से निर्मित पादुकाएं विक्रय हेतु उपलब्ध कराना, चर्म एवं पादुका उद्योग यानी जो आपका लेदर के फुटवियर वगैरह हैं उस उद्योग के लिए नए बाजार ढूंढकर कार्यरत इकाइयों को विपणन प्रदान करना तथा नवीन मॉडलों का विकास करना है। उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रॉनिक निगम लिमिटेड लखनऊ प्रदेश में सूचना प्रौद्योगिकी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स के विकास के लिए यह निगम, जो कि अपट्रॉन ग्रुप की समस्त कंपनियों की धारक कंपनी है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में की गई थी। निगम जो है लखनऊ, आगरा, नोएडा एवं वाराणसी में प्रौद्योगिकी पार्कों की स्थापना कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर राज्य सरकार द्वारा क्षेत्रीय विषमताओं को कम करने के लिए, यानी क्षेत्रीय जो विषमताएं हैं और क्षेत्रीय विषमताओं की वजह से आप देख रहे होंगे कि प्रदेश के कुछ भागों का औद्योगिक विकास अच्छा खासा हो गया है और कुछ भाग जो हैं आज भी बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं। तो उन विषमताओं को कम करने के लिए, क्षेत्रीय विषमताओं को कम करने के लिए प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ योजनाएं चलाई जा रही हैं। इसी क्रम में आपकी पहली योजना है पूर्वांचल विकास निधि योजना। तो प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में स्थित 28 जिलों के अतिरिक्त बाराबंकी और फतेहपुर जिलों को सम्मिलित करते हुए कुल 30 जिलों में समन्वित विकास के उद्देश्य से पूर्वांचल निधि योजना को वर्ष उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से संचालित किया जा रहा है। अगली योजना है बुंदेलखंड निधि योजना। जैसा कि आप लोग जानते हैं बुंदेलखंड क्षेत्र में सात जिले आ जाते हैं, महोबा, हमीरपुर, चित्रकूट, बांदा, जालौन, झांसी, ललितपुर, सात जिले आ जाते हैं बुंदेलखंड रीजन में। तो इनके विकास हेतु बुंदेलखंड निधि योजना का संचालन उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे से प्रारंभ किया गया है। अगला है बुंदेलखंड विकास निगम। तो बुंदेलखंड क्षेत्र के विकास हेतु अप्रैल 2008 में बुंदेलखंड विकास निगम की स्थापना की गई है और इस निगम में एक अध्यक्ष और दो उपाध्यक्ष की नियुक्ति की गई है, जिन्हें राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया है और इसका मुख्यालय जो है वो झांसी में है। अगला है आपका सीमावर्ती क्षेत्र विकास योजना। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हमारे प्रदेश की एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी है जो कि नेपाल से टच होती है और नेपाल से हमारे सात जिले अपने जो हैं यूपी के वो सीमा साझा करते हैं। तो उत्तर प्रदेश के सात जनपद 538 किलोमीटर लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा नेपाल से बनाते हैं। अतः बॉर्डर के सात जिलों के 19 ब्लॉकों में यह योजना जो है उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे से चलाई जा रही है। तो ये आपकी कुछ योजनाएं थीं। इसके अलावा आपने औद्योगिक अवस्थापनाओं के लिए जो जो सरकार ने प्रयास किए हैं, केंद्र सरकार ने जो प्रयास किए हैं, राज्य सरकार ने जो प्रयास किए हैं, उनके द्वारा जो जो प्राधिकरण बनाए गए हैं या योजनाएं चलाई गई हैं, वो सारी योजनाएं आपने देख ली हैं। तो इसी के साथ आपका ये वीडियो कंप्लीट हो जाता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।